Hello friends, welcome back to my channel. चलिए देखते हैं कल मार्केट का मूव कर सकता है। अगर आज हम देखें निफ्टी, बैंक निफ्टी और बहुत सारे स्टॉक जो है वो बहुत ज़्यादा गैप ओपन हो गए। हमने लेवल प्लान की थी कि इसके ऊपर क्रॉस करेंगे तब हम बाइंग करेंगे, लेकिन बहुत ही ज़्यादा गैप अप ओपन होने की वजह से हमें बाइंग के साइड में कोई एंट्री नहीं मिली। और दोस्तों मैंने जो आपको इनसाइड कैंडल का सेटअप सिखाया हुआ है, इंट्राडे में बहुत ही अच्छे से वर्क करता है निफ्टी, बैंक निफ्टी और सारे स्टॉक्स में, वो यहाँ पे तीसरी चौथी कैंडल में फॉर्म हो गया है। फिफ्टीन मिनट की कैंडल में इंट्राडे के लिए यूज़ करता हूँ तो। और मैंने आपको बताया भी है कि आपको अगर इनसाइड कैंडल यूज़ करनी है मिनिमम फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे आप करिए। तो यहाँ पे जब इनसाइड कैंडल ने ब्रेकआउट दिया, ब्रेकडाउन दिया नीचे के साइड, तो वहाँ से मैंने सेलिंग की, बहुत ही अच्छा प्रॉफिट हुआ। उसके बाद साढ़े ग्यारह बारह बजे के आसपास यहाँ से फिर से एक बार इसने इनसाइड कैंडल फॉर्म की। और अगर ये लाइन आपको याद हो, पिछले सेशन में भी मैंने बताया था आपको, सोलस्टाइज डेट जो था उसके क्लोजिंग प्राइस पे, लो के प्राइस पे हमने इसको मार्क किया है। पहले भी बहुत बार ये इस लाइन को रिस्पेक्ट कर चुका है, तो इस लाइन की इंपॉर्टेंस हम जानते हैं। और इम्पोर्टेंट डेट्स जो होती है उसका भी वीडियो अगर आपने देखा होगा तो आपको वो पता होगा। और आज आपने उसका फिर से एक बार लाइव डेमो भी देखा होगा। यहाँ से जब इसने इनसाइड कैंडल को भी ब्रेक किया और इस लाइन को भी ब्रेक किया, तो मैंने बहुत ही एग्रेसिवली सेलिंग किया, बहुत लॉट्स के साथ सेलिंग किया, तो बहुत ही अच्छा प्रॉफिट हमें यहाँ पे मिला। तो ये डेट्स का ये फ़ायदा होता है दोस्तों उस लाइंस की, और अगर कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स आपको पता हो तो आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस से, बहुत ज़्यादा कैपेसिटी के साथ ट्रेड करते हैं और ऐसे ही आपको बड़े बड़े प्रॉफिट्स होते हैं। तो आज दो बार हमें इनसाइड कैंडल का सेटअप मिला, निफ्टी में भी और बैंक निफ्टी में भी। मैंने लेकिन निफ्टी में ट्रेड करना मैंने पसंद किया। तो अगर आपको इनसाइड कैंडल का सेटअप पता नहीं है तो मैं एक स्पेशल वीडियो इस पे बना दूंगा। अगर बहुत सारे लोगों ने तो मैंने बहुत बार शेयर किया है इनसाइड कैंडल के ऊपर, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मैं उस पर एक स्पेशल वीडियो बनाऊं, इनसाइड कैंडल का सेटअप फिर से एक बार सिखाऊं, तो आप कमेंट बॉक्स में ऐसे लिखिए इनसाइड कैंडल, बस इतना लिखिए कमेंट बॉक्स में, तो मैं आपके लिए एक स्पेशल वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। अगर कल हम देखें यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन फॉर्म हुई है, यहाँ से अगर ये ऊपर ब्रेक करता है तो थोड़ा बाइंग के साइड हमें मिलेगा, लेकिन थोड़ा कल हम इसमें अभी थोड़ा नेगेटिव सिनेरियो देख रहे हैं। निफ्टी में कल के लिए हमारा प्लान होगा। अगर यहाँ पे भी आप देखें थोड़ा इसमें सेलिंग के लिए प्रेशर आ सकता है, काफ़ी अच्छा जो है वो प्राइस एक्शन नीचे के साइड मिल रहा है। तो अगर कल हमें इस लेवल के नीचे मिलता है जो कि है 17,355, इसको अगर नीचे ब्रेक करता है तो हम इसमें सेलिंग करेंगे। टारगेट हमारा होगा 17,252, ये हमारा टारगेट होगा, और स्टॉप लॉस इसमें हमारा होगा 17,397, ये हमारा स्टॉप लॉस होगा। और एक बात दोस्तों, अगर बहुत ज़्यादा गैप अप या बहुत ज़्यादा गैप डाउन ओपन होता है तो थोड़ा प्राइस एक्शन देखने के बाद ही आप इसमें ट्रेड करें, वरना इसमें थोड़ा अवॉइड करें, क्योंकि थोड़ा कंफ्यूजन मार्केट क्रिएट कर रहा है। बिना सेटअप के ट्रेड मत करना, या फिर इनसाइड कैंडल का सेटअप हो, ऐसा कोई अच्छा सेटअप मिलता है तो ही आप फिर उसमें ट्रेड करना, अगर गैप अप या गैप डाउन ओपन होता है तो। बैंक निफ्टी में भी सेम सिनेरियो है।
लेकिन बैंक निफ्टी में इस वक्त प्रॉब्लम ये है दोस्तों कि दो मेजर सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बीच में अभी ये घिर चुका है। अगर यहाँ पे देखें 37,150 ये एक इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस है और इस लेवल के आसपास एक इम्पोर्टेंट सपोर्ट है 36,820। इन दोनों में से कोई लेवल जब तक ये ब्रेक नहीं करता तब तक हम इसमें कोई वन साइड मूव ज़्यादा देख नहीं सकते। या तो इसने इस लेवल को नीचे ब्रेक करना चाहिए या फिर इस लेवल को अगर ये ऊपर ब्रेक करता है तब उसके बाद हम इसमें बुलिश साइड में मूव देखेंगे। तो इसको थोड़ा प्राइस एक्शन बनने दीजिए, तब कल आप देख के इसको ट्रेड करिए। इनसाइड कैंडल के सेटअप पे आप इसको कल प्राइस एक्शन बनने के बाद ट्रेड करिए। तो इसमें कोई स्पेशल लेवल्स हमें नहीं मिल रही है। तो चलिए नेक्स्ट स्टॉक अभी हम देखते हैं। और एक बात दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले। तो चलिए नेक्स्ट स्टॉक हमारा है वेदांता लिमिटेड। कल भी हमने इसको प्लान किया था लेकिन बहुत ज़्यादा गैप ओपन हुआ तो ये हमारे लेवल्स पे मिला नहीं हमें। अभी अगर हम देखें प्राइस एक्शन बनाते हुए नीचे आ रहा है, गैप भी छोड़ दिया है बहुत बड़ा। इस गैप को ये फिल करने का कल ट्राई कर सकता है। तो इस लेवल को अगर नीचे के साइड ब्रेक करे जो कि है 354.65, इस लेवल को अगर ये नीचे के साइड ब्रेक करता है हम इसमें सेलिंग करेंगे। टारगेट हमारा होगा 351.50, ये इसमें हमारा टारगेट होगा और स्टॉप लॉस इसमें हमारा होगा 356.35, ये इसमें हमारा स्टॉप लॉस होगा। तो कल इसको भी आप ट्रेड कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट स्टॉक अभी हम देखते हैं। नेक्स्ट स्टॉक हमारा है अशोक लेलैंड। अशोक लेलैंड अगर आप देखें ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन, इसको ये ब्रेकआउट दे चुका है 15 मिनट की कैंडल पे और इसमें हम सेलिंग देख सकते हैं। बस ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है 127, इसको अगर एक बार ब्रेक करता है तो हम इसमें और सेलिंग देखेंगे। टारगेट हमारा होगा 125.70 और स्टॉप लॉस इसमें हमारा होगा 128, ये इसमें हमारा स्टॉप लॉस होगा। तो इस पे भी आप कल नज़र रखिए। नेक्स्ट स्टॉक हमारा है कैस्ट्रॉल इंडिया। कैस्ट्रॉल इंडिया अगर आप देखें इसमें बहुत दिनों से दोस्तों ऊपर के साइड जो है बहुत बड़ी बड़ी शेडोज आपको दिख रही है। कंटिन्यूसली इसमें सेलिंग का प्रेशर आ रहा है। ये थोड़ा रिकवर करने की जब भी ट्राई करता है तो बाद में इसमें फिर से ज़बरदस्त सेलिंग आ जाती है। इस लाइन को भी ये ब्रेक कर चुका है। तो अभी कल इसमें अगर हमें 125 के नीचे मिलता है तो और ज़्यादा गिरावट इसमें हम देख सकते हैं कैस्ट्रॉल इंडिया में। तो 125 को अगर ये ब्रेक करता है, एक टारगेट हमारा होगा 124 और स्टॉप लॉस इसमें हमारा होगा 125.50, वन रेस टू टू इसमें हमारा टारगेट है। तो दोस्तों अगर आपको इनसाइड कैंडल का सेटअप चाहिए तो कमेंट बॉक्स में इनसाइड कैंडल लिखिए, उसके ऊपर फिर मैं ज़रूर स्पेशल वीडियो बनाऊंगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much.